नमस्कार दोस्तों, तो mppsc prelims की test series को कंटिन्यू रखते हुए आज हम क्वेश्चन पेपर नंबर 27 डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले हमने टोटल 26 क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर लिए हैं। आज का हमारा जो टेस्ट है इसमें टोटल आपको 100 क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे पहले सवाल के साथ। इसमें पूछा है कि 1919 के भारत सरकार अधिनियम का दूसरा नाम जो है वो क्या था। तो फ्रेंड्स इसका नाम जो है आप सभी को पता ही होगा कि इसे मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स कहा जाता है। तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के नाम से भी जाना जाता है। फिर सेकंड क्वेश्चन में पूछा है 1919 ईस्वी के अधिनियम के द्वारा प्र-, द्वारा प्रशासन के क्षेत्र में जो है वो क्या किया गया था। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी, विकेंद्रीकरण की नीति को प्रोत्साहन दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 3 में पूछा है कि किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने अखिल भारतीय संधि प्रस्तावित किया था। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत जो है अखिल भारतीय, अ, संधि यहाँ पे गलत लिखा है, अखिल भारतीय संघ होना चाहिए, तो यही इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल बोला है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को किसने दासता का एक नया अधिकार पत्र जो है वो कहा था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू, जो कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री बने थे। माउंटबेटन योजना आधार बनी थी। तो माउंटबेटन योजना जो है वो किसका आधार बनी थी? तो ये देश के विभाजन का आधार बनी थी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? देश के विभाजन का। जो ला-, लॉर्ड माउंटबेटन है इनके द्वारा एक माउंटबेटन योजना जो है वो वर्ष 1947 में लाई गई थी और इसी के तहत जो है देश का विभाजन हुआ था इंडिया और पाकिस्तान के रूप में। फिर अगला सवाल पूछा है क्वेश्चन नंबर 6 में कि महिलाओं को वोट देने का अधिकार पहली बार जो है वो किस अधिनियम के तहत दिया गया था। तो फ्रेंड्स जो मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स है 1919 के, इसके तहत महिलाओं को पहली बार जो है वोट देने का अधिकार दिया गया था। अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है कि राष्ट्रपति को अध्यादेश निर्गत करने की जो शक्ति है वो प्रेरित होती है। जो ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर जो कि आपके प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 123 के अंडर मेंशन्ड है, तो ये कौन से अधिनियम के तहत जो है वो दी गई थी। अ, तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। निम्नलिखित में से किसमें ब्रिटिश अधिनियम ने लोक सेवा आयोग की स्थापना की थी? तो फ्रेंड्स आप सभी को इसका आंसर पता ही होगा, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ओ 1919, ठीक है। तो ये जो है हमारा सही आंसर हो जाएगा। आप सभी को पता है कि जो एक ली कमीशन है वो बनाया गया था वर्ष 1922 में, उसके बाद जो है उसी के रिकमेंडेशन के आधार पर जो है, अ, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का गठन किया गया था, है ना, जिसे सेंट्रल पब्लिक सर्विस कमीशन उस समय कहा गया था। फिर पूछा है नाइन्थ क्वेश्चन में कि 1919 ईस्वी के भारत सरकार अधिनियम के अनुसार विधान परिषद का कार्यकाल जो है वो कितने वर्षों का था? तो फ्रेंड्स ये तीन वर्षों का कार्यकाल जो है उस समय हुआ करता था। अगर आपने हिस्ट्री अच्छे से पढ़ी होगी तो आपको पता होगा कि ये थ्री वर्षों का जो है कार्यकाल हुआ करता था। समवर्ती सूची पहली बार जो है वो कब लागू की गई थी? तो ये कब लागू की गई थी? तो वर्ष 1935 के एक्ट के द्वारा समवर्ती सूची, जिसे कंकरेंट लिस्ट भी कहा जाता है। तीन प्रकार की लिस्ट होती है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो कि मेंशन्ड है। एक है आपकी सेंट्रल लिस्ट जिसे यूनियन लिस्ट भी कहा जाता है। एक है आपकी स्टेट लिस्ट, और स्टेट जो है इस पर लॉ बना सकता है। उसके बाद कंकरेंट लिस्ट जिस पे स्टेट और यूनियन दोनों लॉ बना सकते हैं। तो ये जो लिस्ट है ये आई थी वर्ष 1935 का जो एक्ट था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, उसके द्वारा। फिर पूछा है कि प्रांतीय सरकारों का गठन निम्न में से किस अधिनियम के तहत जो है वो किया गया था? तो फ्रेंड्स ये कब किया गया था? तो वर्ष 1935 का जो अधिनियम है उसके तहत किया गया था। तो हमारी जो एग्ज़ाम है उसमें स्पेसिफिकली 1919 और 1935 के बारे में डायरेक्टली लिखा है कि यहाँ से सवाल जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा बनेंगे। तो फ्रेंड्स आपको इसे जो है अच्छे से पढ़ के जाना है। बोला है कि भारत की संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन जो है वो कब बुलाया गया था? तो ये बुलाया गया था 9 दिसंबर 1946 को, है ना। तो नाइन्थ दिसंबर 1946। फिर बोला है भारत की संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष जो है वो कौन थे? तो जो कंस्टिट्यूएंट असेंबली थी उसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और अगर पूछ लिया जाए कि जो अस्थायी सदस्य थे उनका नाम क्या था, तो उनका नाम था फ्रेंड्स आपका सच्चिदानंद सिन्हा। फिर बोला है संविधान पांडुलेखन समिति का निम्न में से कौन सदस्य नहीं था? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जवाहरलाल नेहरू। अगला सवाल देख लेते हैं। इसमें बोला है भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज जो है वो सर्वप्रथम कब स्वीकार किया था? तो ये कब स्वीकार किया था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, 22 जुलाई 1947 को। संविधान सभा ने के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष जो है वो कौन थे? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 16 का डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इसके बाद अगला सवाल बोला है भारतीय संविधान को अपनाया गया था, तो किसके द्वारा अपनाया गया था? तो फ्रेंड्स ये अपनाया गया था संविधान सभा के द्वारा। तो 17 का सही आंसर हो जाएगा संविधान सभा के द्वारा। और कई बार एक और सवाल जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगा कि जो कंस्टिट्यूएंट असेंबली थी, है ना, तो उसके कितने मेंबर्स का जो सिग्नेचर है वो आपको ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन पे देखने को मिलेगा? आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, जनरल नॉलेज से रिलेटेड है। फिर पूछा है क्वेश्चन नंबर 18 में कि भारत शासन द्वारा राजकीय चिन्ह कब से अंगीकृत किया गया था?
तो कब से अंगीकृत किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 26 जनवरी 1950 से। फिर बोला है न्यायिक पुनर्विलोकन की जो व्यवस्था है ये कहाँ से ली गई है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा 19 का, भारत और यूएसए से। तो भारत और यूएसए से जो है न्यायिक पुनर्विलोकन जो है वो लिया गया है। भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? प्रेजेंट की अगर हम बात करें तो टोटल कितनी है? ये है आपकी 12। अगर ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में आपसे पूछ लिया जाए तो कितनी थी? तो उस समय जो है टोटल 8 थी। उसके बाद जो है संविधान में कई प्रकार के अमेंडमेंट किए गए और अमेंडमेंट करते करते जो है 4 और लिस्ट जोड़ करके इसे 12 कर दिया गया। जो 12वीं हमारी अनुसूची है वो किससे संबंधित है वो आपको मुझे बताना है कमेंट बॉक्स में आंसर करके। और साथ ही साथ आप लोग मुझे ये भी बताइए कि जो 11वीं अनुसूची है वो किससे संबंधित है। तो इससे जो है आपकी एक अलग प्रैक्टिस हो जाएगी और आप लोग जो है इसे जाकर एक बार इंटरनेट पे या अपनी बुक्स में जहाँ पे भी आपने लिख रखा है उसे एक बार चेक करें और कमेंट बॉक्स में आंसर प्रोवाइड करें। फिर पूछा है कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? तो कौन करता है? तो संविधान की जो प्रस्तावना है जिसे प्रियम्बल कहा जाता है वो भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य जो है वो वर्णित करता है। संविधान में किस प्रकार की शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो किस प्रकार की शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो ये की गई है पार्लियामेंट्री यानी संसदात्मक। ठीक है, तो पार्लियामेंट्री व्यवस्था की गई है। राष्ट्रपति पद्धति में समस्त कार्यपालिका की शक्तियाँ जो है वो निहित होती है। तो किस में निहित होती है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति में। अगला सवाल देखते हैं। इसमें बोला है भारतीय संविधान जो है वो कैसा है? तो फ्रेंड्स ये ना तो ज़्यादा कठोर है और ना ही ज़्यादा लचीला है, तो यही इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद जो है भारत में संघ राज्यों का प्रशासन जो है वो किसके द्वारा होता है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति के द्वारा। भारत में राष्ट्रपति का निर्वाचन जो है वो किस प्रकार से होता है? तो किस प्रकार से होता है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा 26 का, अप्रत्यक्ष मतदान से। आपको पता होना चाहिए कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन-कौन पार्टिसिपेट करता है और कौन नहीं करता है, है ना। तो राज्यसभा, लोकसभा के जो सदस्य हैं ये इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और साथ ही साथ जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है उसके मेंबर्स भी इसमें पार्टिसिपेट करते हुए नज़र आते हैं। उसके बाद जो है अगला सवाल देख लेते हैं। इसमें बोला है कि अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद है तो उस विवाद को सौंपा जा सकता है, तो ये सर्वोच्च न्यायालय को सौंपा जा सकता है और जो सुप्रीम कोर्ट है यही इंटरवीन कर सकता है। जो राष्ट्रपति का चुनाव है अगर उसमें किसी प्रकार की कोई गड़बड़ी है तो उसका डिसीजन जो है वो फाइनल होता है। भारतीय संविधान में समस्त कार्यपालिका शक्तियाँ जो है वो निहित होती है, तो किसमें निहित होती है? तो 28 का सही आंसर हो जाएगा हमारा प्रेसिडेंट में।
फिर पूछा है ट्वेंटी नाइन में, निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन हेतु निर्वाचक गण में सम्मिलित नहीं होते? ठीक है, तो ये इसका सही आंसर हमें बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स राज्य की विधान परिषदों के निर्वाचित सदस्य। ठीक है, तो जो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो मेंबर्स होते हैं वो इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते प्रेसिडेंट के। भारत के उपराष्ट्रपति के महाभियोग की जो प्रक्रिया है वो कैसी है? तो फ्रेंड्स इसकी जो प्रक्रिया है इसके बारे में हमें बताना है। तो ये अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है। इसका सही आंसर हो जाएगा ए। फिर बोला है संविधान असाधारण परिस्थितियों में राष्ट्रपति को राज्यपाल को कृत्यों के निर्वहन हेतु उपबंध कर सकता है। तो ये कौन से आर्टिकल के तहत कर सकता है? तो आर्टिकल 160 के तहत ये कर सकता है। उप प्रधान जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है उसके पद का सृजन किया गया था, तो कैसे किया गया था ये हमें बताना है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा संविधान के प्रावधानों से हटकर हुआ है। क्यों? क्योंकि संविधान में डिप्टी प्राइम मिनिस्टर की ऐसी कोई पोस्ट है ही नहीं। ये तो एक ट्रेडिशन है जो चला आ रहा है आज़ादी के बाद से कि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर की एक कोई पर्टिकुलर पोस्ट भी होगी। <coughs> फिर पूछा है संसदीय शासन के वास्तविक कार्यपालिका शक्ति जो है किसके पास होती है? तो ये रियल में होती है प्रधानमंत्री के पास। तो रियल जो पावर्स होती है, जो एग्जीक्यूटिव पावर्स होती है, वो होती है आपके प्राइम मिनिस्टर के पास में, और जो नॉमिनल पावर्स होती है वो होती है राष्ट्रपति के पास में, है ना। कोई भी काम हो, कोई भी पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन का हर एक चीज़ जो है उसके डिसीज़न लेता है प्रधानमंत्री, और किसी चीज़ को अगर एक्ट के रूप में बनाना है तो पार्लियामेंट जो है दोनों सदनों से जो है वो बिल को पास करती है, उसके बाद वो प्रेसिडेंट के पास जाता है। जब प्रेसिडेंट जो है असेंट दे देते हैं या साइन कर देते हैं तो वो एक पर्टिकुलर एक्ट बन जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में पूछा है प्रधान, भारत के प्रधानमंत्रियों में से कौन अपने कार्यकाल में संसद में कभी भी उपस्थित नहीं हुआ है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चौधरी चरण सिंह। तो डी इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। इसमें बोला है कि वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का आवंटन आधारित है, तो किसके अनुसार आधारित है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर की जो जनगणना है या 1971 का जो सेंसस है उसी के अकॉर्डिंग जो है लोकसभा में आपको जो रिप्रेजेंटेशन मिला है मेंबर्स का वो इसी के अकॉर्डिंग दिया गया है। लोकसभा में बैठक समाप्त की जा सकती है तो किसके द्वारा? स्थगन के द्वारा, सत्रावसान के द्वारा, विघटन के द्वारा। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? उपरोक्त सभी के द्वारा। राज्यसभा चुनाव के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु जो है वो कितनी होती है? तो ये होती है आपकी तीस वर्ष। अगला सवाल देखते हैं। इसमें बोला है कि निम्न प्रस्तावों में से किसका संदर्भित संबंध संघीय बजट से है? तो किसका संबंध है? तो थर्टी एट का सही आंसर हो जाएगा कटौती प्रस्ताव। लोकसभा का पहला आम चुनाव जो है वो किस वर्ष में हुआ था? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ बावन में। तो वर्ष उन्नीस सौ बावन में लोकसभा का पहला आम चुनाव हुआ था, जो जनरल इलेक्शन है वो। प्रथम अभिनेत्री जो राज्यसभा के लिए नामांकित की गई थी, तो इसका नाम क्या है यह हमें बताना है। तो इसका नाम है नरगिस दत्त, नरगिस दत्त। अगला सवाल है, इसमें पूछा है कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन विधायन सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आर्टिकल 14। मूल अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बालकों के नियोजन से सीधा संबंधित है? तो ये कौन सा आर्टिकल जो है वो सीधा संबंधित है? तो आर्टिकल 24। उसके बाद जो है व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रिट याचिका दायर की जा सकती है? तो कौन सी रिट याचिका जो है वो दायर की जा सकती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? इसका आंसर हो जाएगा हेबियस कॉर्पस, हेबियस कॉर्पस। अगला सवाल देखते हैं, इसमें बोला है मौलिक अधिकारों का जो संरक्षक है वो कौन है? तो ये है सुप्रीम कोर्ट। बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद ने जो है वो कब पारित किया था? तो फ्रेंड्स इसका हमारा एग्जैक्टली सही आंसर क्या हो जाएगा 45 का? तो 1976 में, ठीक है। तो जो बॉन्डेड लेबर एक्ट है वो आया था 1976 में। भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा कि प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार ये शामिल है। तो ये कौन से आर्टिकल में आपको देखने को मिलता है? तो इसका हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? ये फंडामेंटल ड्यूटीज़ में आपको देखने को मिल जाएगा। अब फंडामेंटल ड्यूटीज़ का सवाल आया है तो इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। फ्रेंड्स फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो है ये फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा जो है वो संविधान में शामिल की गई थी। और सवाल अगर पूछ लिया जाए कि वो कौन सी कमेटी है जिसने फंडामेंटल ड्यूटीज़ को रिकमेंड किया था, तो उसका नाम है स्वर्ण सिंह कमेटी, ठीक है। तो इसमें जो है टोटल जो है forty second constitutional amendment act के तहत दस फंडामेंटल ड्यूटीज़ को ऐड किया गया था। उसके बाद एक ग्यारहवीं ड्यूटी जो है वो भी इसमें शामिल की गई थी, जो कि eighty sixth constitutional amendment act जो आया था 2002 में, उसमें क्या बोला था कि राइट टू एजुकेशन से रिलेटेड प्रोविजंस दिए थे। तो एक फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो है वो ग्यारहवें नंबर की वो भी इसमें ऐड की गई थी, याद रखिएगा। भारत के कल्याणकारी राज्य होने का विचार पाया जाता है, तो किस में पाया जाता है? तो 47 का हमारा सही आंसर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका ए और सी दोनों में, मतलब संविधान की प्रस्तावना में और directive principles of state policies में। भारत के नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण संविधान के किस भाग में दिया गया है? तो किस भाग में ये दिया गया है? तो ये दिया है भाग चार क में, ठीक है। तो पार्ट फोर ए में जो है ये दिया गया है। फिर भारतीय संविधान का अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द किस किसे सम्मिलित नहीं करता? तो किसे सम्मिलित जो है ये नहीं करता, तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा 49 का पारसियों को।
अगला सवाल देखते हैं। इसमें पूछा है फ्रेंड्स कि भारतीय संविधान में संशोधन के लिए विधेयक लाया जा सकता है केवल लोकसभा में, केवल राज्यसभा में, या तो लोकसभा या राज्यसभा में, तो कहाँ पे लाया जा सकता है? तो 50 का हमारा सही और एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा दोनों में से किसी भी हाउस में जो है ये लाया जा सकता है। भारतीय संविधान के लिए प्रथम संशोधन या अमेंडमेंट एक्ट जो है वो कब लाया गया था? तो 51 का सही आंसर हो जाएगा 1951 में ही, ठीक है। तो 1951 में जो है फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट जो है वो लाया गया था और इसी अमेंडमेंट के तहत जो है नाइन्थ शेड्यूल को ऐड किया गया था। किस नाम से? तो लैंड रिफॉर्म्स के नाम से इसे ऐड किया गया था, याद रखिएगा। उसके बाद जो है अगला सवाल पूछा है कि छियासीवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा प्रस्तावित शिक्षा का अधिकार किस वर्ष से लागू किया गया था? तो फ्रेंड्स ये जो है ना, इससे इम्प्लीमेंट तो किया गया था 2010 से, और जो मतलब बहुत डिले हो गया था, लगभग आठ साल का डिले हो गया था। 2002 में जो है ये अमेंडमेंट किया गया था राइट टू एजुकेशन वाला, बट इसे इम्प्लीमेंट करते करते जो है आठ साल की देरी हो गई। संविधान के किस संशोधन के अंतर्गत अन्य पिछड़ा वर्ग को शिक्षण संस्थानों में प्रवेश हेतु 27% आरक्षण जो है वो प्रोवाइड किया गया है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा 53 का? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा तिरानवे, ठीक है। फिर विधानसभा में किसी दल के निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर निम्नलिखित में से किसने प्रतिबंध जो है वो लगाया था? तो ये जो बावनवा जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है इसने रोक लगाया था। फिर पूछा है कि किस संविधान अधिनियम को लघु संविधान भी कहा जाता है? तो ये फोर्टी सेकेंड जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है इसे लघु संविधान भी कहा जाता है। अब इसे टैकल करने के लिए जो है forty fourth constitutional amendment act जो है वो जनता गवर्नमेंट के द्वारा लाया जाता है। तो ये आपको याद रखना है। एग्जाम में जो है सवाल पूछा जाता है कि जो forty fourth constitutional amendment act है इससे क्या-क्या बदलाव किए गए थे जो कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा चेंजेस कर दिए गए थे, तो ये याद रखना है आपको। किस संविधान संशोधन ने शिक्षा का अधिकार प्रदान करने वाला एक नया अनुच्छेद 21 ए जो है वो संविधान में जोड़ा? तो ये है आपका छियासीवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2002, ठीक है। तो eighty sixth constitutional amendment act of 2002 है ना, इसे इम्प्लीमेंट किया गया कब? 2010 में। फिर पूछा है सर्वोच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने न्यायाधीश होते हैं? तो कितने होते हैं? तो फ्रेंड्स 57 का हमारा जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका 30 न्यायालय, 30 न्यायाधीश, ठीक है। बट अभी प्रेजेंट में जो है जो न्यायाधीश है या जो एडवोकेट्स जो जजेस है उनकी संख्या में बढ़ोतरी कर दी गई है। तो फ्रेंड्स अभी प्रेजेंट में आपको बताना है कि कितने जो है चीफ जस्टिस के अलावा और भी कितने जो जजेस है वो होते हैं सुप्रीम कोर्ट में, ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि अभी अमेंडमेंट किया गया है और अमेंडमेंट करने के बाद जो है इनकी संख्या में जो है वृद्धि हो गई है। सर्वोच्च न्यायालय में सेवानिवृत्ति की जो आयु है मतलब सुप्रीम कोर्ट में कितनी है? तो फ्रेंड्स 58 का हमारा सही आंसर हो जाएगा आपका पैंसठ वर्ष।
उच्च न्यायालय की परमादेश जारी करने की जो शक्ति के अंतर्गत जो है वो क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, संवैधानिक अधिकार, सांविधिक अधिकार और मौलिक अधिकार। संविधान की <coughs> संविधान <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, थोड़ी तबीयत ख़राब है मेरी। तो संविधान की व्याख्या करने का जो अंतिम अधिकार है वो किसके पास होता है? तो फ्रेंड्स ये जो अंतिम अधिकार होता है ये होता है आपके सुप्रीम कोर्ट के पास। तो सर्वोच्च न्यायालय हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। संविधान की मूल संरचना मतलब जो आ, आ, मतलब बुनियादी ढांचा के सिद्धांत का जो स्रोत है वो क्या है? तो फ्रेंड्स ये हो जाएगा हमारा 61 का सही आंसर न्यायिक व्यवस्था या न्यायिक व्याख्या। ठीक है। उसके बाद उच्चतम न्यायालय से कानूनी मामलों पर किसको परामर्श लेने का अधिकार है? तो फ्रेंड्स 62 का हमारा सही आंसर है राष्ट्रपति। ठीक है, तो जो राष्ट्रपति है वो सुप्रीम कोर्ट से कंसल्ट करता है, है ना। तो वो कौन सा पर्टिकुलर आर्टिकल है जिसके तहत राष्ट्रपति और सुप्रीम कोर्ट जो है आपस में कंसल्ट करते हैं किसी भी पर्टिकुलर लॉ से रिलेटेड या किसी भी चीज़ से रिलेटेड? तो वो आर्टिकल कौन सा है आप लोग मुझे बताइएगा, इसी रेंज में है, आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। देखते हैं अगला सवाल। इसमें बोला है कि निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से कौन एक से अधिक राज्य केंद्र शासित प्रदेश के लिए है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या हो जाएगा 63 का? तो हमारा 63 का सही आंसर हो जाएगा बॉम्बे। ठीक है, बॉम्बे जो कि आपका दमन एंड दीव, दादर एंड नगर हवेली, ये भी इसमें शामिल होते हैं। फिर जो है गोवा भी आई थिंक इसी में आ जाता है। भारत सरकार को कानूनी विषयों पर कौन परामर्श देता है? तो कौन परामर्श देता है? तो फ्रेंड्स इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा 64 का अटॉर्नी जनरल। अब अटॉर्नी जनरल का जो वर्णन है वो कौन से आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 76 में जो है अटॉर्नी जनरल का वर्णन किया गया है। अब ये कितने सालों के लिए अपॉइंट किया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका जो टर्म है ये फिक्स्ड नहीं होता, इसे प्रेसिडेंट जो है अपॉइंट करते हैं। ये स्टेटमेंट भी याद रखना है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति की जाती है, तो ये राष्ट्रपति इसकी नियुक्ति करते हैं छः साल के लिए। उसके बाद अगला सवाल देखते हैं, भारत सरकार में सर्वोच्च शासकीय अधिकारी जो है वो कौन है? सर्वोच्च शासकीय अधिकारी हमें बताना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा भारत के मंत्रिमंडल सचिव। ठीक है, भारत के मंत्रिमंडल सचिव मतलब सी। उसके बाद देश के किसी भी न्यायालय में चल रहे वाद को अन्यत्र भेजने का अधिकार जो है वो किसके पास है? तो ये है सुप्रीम कोर्ट के पास, और सुप्रीम कोर्ट का ऑप्शन हमारा बी में दिया है। संपूर्ण राष्ट्रगान जो है वो कितने समय में गाया जाता है? तो फ्रेंड्स 68 का जो है सही आंसर हो जाएगा बावन सेकंड। ये तो बचपन से सुनते आ रहे हैं हम लोग और बचपन से गाते भी आ रहे हैं। भारत में राजनीतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत जो है वो क्या है? तो 69 का सही आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? ये हो जाएगा आपका जनता। ठीक है, भारत में राजनीतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत जनता, मतलब यहाँ पे जो रिप्रेजेंटेटिव होता है, है ना, जो रियल एग्जीक्यूटिव की जिसकी हमने बात की, ये किसके द्वारा चुना जाता है? जनता के द्वारा। अगर वो जनता के वेलफेयर के लिए काम नहीं करता तो उसे कौन हटाता है? तो जनता। कैसे हटाता है? तो इलेक्शन के द्वारा। तो इस टाइप से प्रोसेस आपको याद रखनी है। किसने कहा था कि भारत अर्धसंघात्मक राज्य है, है ना, यानी क्वासी फेडरल स्टेट है। तो ये किसका स्टेटमेंट है? तो फ्रेंड्स ये बोला गया था केसी हियर के द्वारा, केसी हियर. भारत में राष्ट्रीय आय का प्राकलन जो है वो किया जाता है, तो कौन सी कमेटी के द्वारा किया जाता है? तो ये कहा जाता है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा किया जाता है। ठीक है, प्राकलन, तो इसका सही आंसर हो जाएगा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, मतलब सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। फिर बोला है मानवीय गरीबी सूचकांक किस वर्ष में विकसित किया गया था? ठीक है, तो 72 का सही आंसर हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में। भारत में पंचवर्षीय योजना का स्वीकार करने का अंतिम अधिकार जो है वो किसके पास होता है? तो 73 का सही आंसर हो जाएगा नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, राष्ट्रीय विकास परिषद। ठीक है, अब एक और चीज़ मैं इसमें बता दूं कि जो पंचवर्षीय योजनाएं हैं ये अब समाप्त हो चुकी है। 2017 तक जो है ये 12वां नंबर का जो प्लान था ये चलने वाला था, बट 2015 में ही जो है प्लानिंग कमीशन को अबोलिश करके नीति आयोग का गठन कर दिया गया। उसके बाद से ये जो प्लान था ये सब खत्म हो चुका है। अब अगला सवाल है, भारत में योजना अवकाश की जो अवधि है वो कौन सी थी? तो ये हमें बताना है। तो 74 का सही आंसर हो जाएगा 1966 से उन्नीस सौ उनसत्तर। अगला सवाल देखते हैं, भारत में गरीबी को परिभाषित किया गया है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कैलोरी प्राप्ति से, तो कैलोरी प्राप्ति से। स्वर्ण जयंती स्वरोजगार योजना की स्थापना वर्ष जो है वो कौन सा था? तो ये स्थापना की गई थी वर्ष 1999 से। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना जो है 1999 से लागू की गई थी। चीनी उद्योग सबसे अधिक जो है वो किस राज्य में देखने को मिलेंगे? तो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कहाँ पर होता है? उत्तर प्रदेश में। तो उत्तर प्रदेश में ही सबसे ज़्यादा आपको चीनी उद्योग देखने को मिल जाएंगे। अब पूछा है 78 में कि हजीरा उर्वरक कारखाना जो है किस पर आधारित है? तो प्राकृतिक गैस पर ये आपको आधारित देखने को मिल जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, बोला है फ्रेंड्स कि बोकारो जो इस्पात कारखाने में किस देश का सहयोग जो है वो प्राप्त किया गया था? तो फ्रेंड्स 79 का हमारा सही आंसर हो जाएगा सोवियत यूनियन, मतलब सोवियत संघ। फिर पूछा है कि इस उद्योग को आधुनिक सभ्यता के लिए सबसे मूलभूत माना जाता है, तो किसे माना जाता है? तो फ्रेंड्स ये आयरन इस्पात को, लोहा इस्पात को। भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु स्तर उद्योग जो है वो कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जूट उद्योग, जूट उद्योग।
अगला सवाल पूछा है, निम्न में से कौन एक तृतीयक क्रियाकलाप है? तृतीयक मतलब टर्शरी सेक्टर का क्रियाकलाप है, हमें बताना है। इसमें दिया है वानिकी, विनिर्माण, कृषि, विपणन। ठीक है, तो बयासी का सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? तो ये हो जाएगा विपणन, डी। मौद्रिक नीति का निर्माण भारत में कौन करता है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है कब से एग्जिस्टिंग, मतलब कब से ये बना है? तो वर्ष 1935 में जो आरबीआई एक्ट है 1934, उसके तहत इसे बनाया गया था। उसके बाद जो है <clears throat> वर्ष उन्नीस सौ उनचास में मतलब 1949 में इसे नेशनलाइज किया गया था और इंडिया का सेंट्रल बैंक बनाया गया था। किस बैंक ने सर्वप्रथम चीन में अपनी पहली शाखा खोली थी? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 84 का SBI, State Bank of India. State Bank of India जो है इसे 1 जुलाई 1955 को बनाया जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा और ये भारत का सबसे बड़ा बैंक है। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 85 में पूछा है कि भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक कौन सा है? तो इसका नाम है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। फिर बोला है कि शब्द बॉल तथा बियर किस व्यापार क्षेत्र से जुड़े हुए हैं? तो ये शेयर बाजार क्षेत्र से जुड़े हुए नजर आएंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा शेयर मार्केट। भारत में क्रेडिट रेटिंग, रेटिंग एजेंसी जो है वो कौन सी है? तो फ्रेंड्स ये सभी जो है आपको क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज देखने को मिल जाएगी इंडिया में। अगला सवाल पूछा है, भारत में 14 बड़े व्यापारिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण जो है वो सर्वप्रथम कब किया गया था? तो 1969 में इंदिरा गांधी जी के द्वारा जो है ये बैंकों का नेशनलाइजेशन किया गया था। और वर्ष 1980 में छः और बैंकों का जो है नेशनलाइजेशन किया गया था। फिर पूछा है फ्रेंड्स कि निम्न में से कौन एक शेयर बाजार की क्रियाओं के नियंत्रण से संबंधित है? तो 89 का सही आंसर हो जाएगा सेबी, मतलब Securities and Exchange Board of India. ठीक है, सेबी जो है इसे बनाया गया था वर्ष 1988 में और इसके बाद जो है इसे स्टैट्यूटरी प्रोविज़न मतलब एक्ट बना दिया गया था और ये आया था कब? वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में। अब ये क्यों आया था? तो हुआ क्या था कि इस समय जो है बहुत सारे लूप होल्स हुआ करते थे काय में, आपका जो शेयर मार्केट है उसमें, उसकी वजह से काफ़ी जो है घोटाला हुआ करता था, तो उसे रोकने के लिए जो है सेबी का गठन किया गया था। नरसिम्हन कमेटी का संबंध जो है वो किससे है? तो ये बैंकिंग संरचना सुधारों से इसका संबंध देखने को मिलेगा। भारतीय जीवन बीमा निगम जो है इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी वर्ष 1956 में। ठीक है, जब मध्य प्रदेश बना था तभी इसे भी स्टेब्लिश किया गया था, ऐसा याद रख लेना आप लोग। भारतीय मुद्रा प्रणाली में दशमलव पद्धति किस वर्ष से लागू की गई थी? तो ये की गई थी वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन से। अगला सवाल देख लेते हैं, भारत के राष्ट्रीय शेयर बाजार का मुख्यालय जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये बॉम्बे में स्थित है। नई एकल यूरोपियन मुद्रा का नाम क्या है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? यूरो। ठीक है, अगला सवाल देख लेते हैं। इसमें बोला है अर्थशास्त्र में उत्पादन जो है वो क्या होता है? तो उत्पादन का मतलब होता है ये सभी, मतलब वस्तु का निर्माण, वस्तु की उपयोगिता का सृजन और उद्योगों की स्थापना। फिर बोला है तेल का एक बैरल लगभग किसके बराबर होता है? तो 159 लीटर की ये बराबर होता है। अखिल भारतीय खादी और ग्रामीण बोर्ड की स्थापना जो है वो की गई थी, तो कब की गई थी? तो ये की गई थी फर्स्ट प्लान में, मतलब 1951 से 1956 के बीच में जो प्लान चला था उसी बीच में इसकी स्थापना की गई थी। फिर बोला है एक्चुअरीज शब्द जो है वो संबंधित है, तो ये संबंधित है आपका बीमा से। विश्व बैंक समूह में कौन सा संगठन जो है वो सम्मिलित नहीं है? तो आईएमएफ जो है इसमें सम्मिलित नहीं है। बाकी ये तीन जो ऑर्गन्स है ये वर्ल्ड बैंक के है। वर्ल्ड बैंक को वर्ष उन्नीस सौ चवालीस पैंतालीस में इस्टेब्लिश किया गया था। और आईबीआरडी का फुल फॉर्म की अगर बात करें तो International Bank for Reconstruction and Development इसे कहा जाता है। आईएफसी मतलब इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन और ये है इंटरनेशनल डेवलपमेंट एजेंसी। फिर आधुनिक अर्थव्यवस्था का जनक जो है वो किसे कहा जाता है बताना है, तो एडम स्मिथ जो है इन्हें आधुनिक अर्थव्यवस्था का जनक कहा जाता है। तो फ्रेंड्स हमने टोटल हंड्रेड क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं और जो क्वेश्चंस मैंने आप सभी से पूछे हैं इसका जवाब आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करेंगे, मैं ऐसी आशा करता हूँ। और फ्रेंड्स वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और साथ ही साथ जो भी स्टूडेंट mppsc ki taiyari कर रहे हैं या अदर स्टेट सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं उन्हें हमारे वीडियो ज़रूर प्रोवाइड करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।